भले ही दक्षिण पूर्व एशिया के अधिकांश देशों में कोविड 19 मामलों में गिरावट आ रही है, लेकिन दुनिया के दूसरे हिस्से में वेरिएंट ऑफ कंसर्न के नए वायरस का मिलना जोखिम का एहसास करा रहा है। नए वेरिएंट को लेकर WHO ने एशियाई देशों को आगाह किया है। बता दें कि WHO की सलाहकार समिति ने दक्षिण अफ्रीका में पहली बार पाए गए कोरोना के नए वेरिएंट को बेहद संक्रामक और चिंताजनक प्रकार करार दिया है। इसे ओमिक्रॉन नाम दिया गया है। इसके साथ ही WHO ने दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र के देशों में निगरानी बढ़ाने, सार्वजनिक स्वास्थ्य को मजबूत करने और टीकाकरण कवरेज बढ़ाने की सलाह दी है। वैश्विक स्वास्थ्य निकाय के उत्सवों और समारोह में सभी एहतियाती उपाय करने के साथ ही भीड़ भीड़ और बड़ी सभाओं से बचने को कहा है। दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र के लिए WHO के क्षेत्रीय निदेशक डॉक्टर पूनम खेत्रपाल सिंह ने कहा कि इस वेरिएंट को लेकर निराश होने की जरूरत नहीं है। भले ही दक्षिण पूर्व एशिया के अधिकांश देशों में कोविड 19 मामलों में गिरावट आ रही है, लेकिन दुनिया के दूसरे हिस्से में वेरिएंट ऑफ कंसर्न के नए वायरस का मिलना जोखिम का एहसास कराता है। कोरोना को हराने को लेकर हमें अपना काम जारी रखने की आवश्यकता है। वायरस से बचाव ही सबसे अच्छा तरीका है। उन्होंने कहा कि देशों को सतर्कता और निगरानी बढ़ानी चाहिए और फैल रहे वेरिएंट के बारे में ताज़ा जानकारी के आधार पर अंतर्राष्ट्रीय यात्रा के माध्यम से आने वाले जोखिम का आकलन करना चाहिए। साथ ही इससे बचाव के हर संभव कदम उठाने चाहिए। यही नहीं, संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए सामाजिक उपायों को जारी रखना चाहिए। सबसे पहले सुरक्षात्मक उपायों को लागू किया जाए। डॉक्टर खेत्रपाल ने कहा कि आने वाले समय में वायरस में और बदलाव होंगे। यह महामारी अधिक समय तक चलेगी।